Hello students students next article हमने विटेकर इक्वेशन कर ली थी, जो आपके पास निकल के आई थी ये D Q J by D Q one equal to curly K by curly P J और D P J by D Q one equal to minus of curly K by curly Q J for J equal to two three two N और वन वाली जो हमने निकाली थी, <clears throat> वो आपके पास आ गई थी। जब हमने <clears throat> क्यू को वन रखा था तो आपके पास आई थी D T by D Q one equal to curly K by curly Z और curly Z by curly Q one equal to minus of curly K by curly T. तो ये काम हमने कर लिया था, विटेकर इक्वेशन हमने ड्राइव कर ली थी, सेम थी, थी बस <clears throat> जो हैमिल्टनियन इक्वेशन थी उनमें थोड़ा सा चेंज करना था, एच की जगह अपना के आ गया था और जो टी का रोल था वो क्यू वन ने ले लिया था। अब नेक्स्ट आती है आपकी Jacobi इक्वेशन। ये कह रहा है we know that for a general generalize conservative system Whittaker equations are, Whittaker equations ये हैं। इंटीग्रेटिंग द सिस्टम वन, हम इसको इंटीग्रेट करके यहाँ से क्यू जे की वैल्यू निकाल सकते हैं, इसको इंटीग्रेट करके यहाँ से पी जे की वैल्यू निकाल सकते हैं। लेकिन जब एक बार इंटीग्रेट करेंगे तो एक कांस्टेंट ऐड होगा और ये टोटल कितने कांस्टेंट हैं आपके पास, एन माइनस वन ये है, एन माइनस वन ये है, तो आपके पास टोटल कितने हो गए टू एन माइनस टू। तो जो भी इंटीग्रेट करेंगे तो एक बार इंटीग्रेशन करने पे मान लिया जे की वैल्यू टू रखते हैं तो क्यू टू की वैल्यू मिली, फिर क्यू थ्री की मिलेगी, फिर क्यू फोर की, इसी तरह पी में निकलेगी। तो आपके पास टोटल कितने कांस्टेंट आ जाएंगे, टू एन माइनस टू। तो integrating the system one we find the values of Q J and P J, J equal to two to N as function of the variable Q one and two N minus two, Q one के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव है, <clears throat> two N minus two arbitrary constant क्या क्या आ जाएंगे, हमने मान लिया पहला सी वन, दूसरा सी टू और लास्ट वाला जो two N minus two th variable आएगा, कॉन्स्टेंट आएगा वो two N minus two. Moreover the integral, integral of Whittaker equation will contain arbitrary constant H naught. ये क्या करता था, एक एच नोट कॉन्स्टेंट को भी विटेकर इक्वेशन में ऐड किया गया था, तो एक आपके पास ये भी आ जाएगा। तो जो क्यू जे बनेगा वो किस किस का फंक्शन बन जाएगा, फाई ऑफ जे। देखो क्यू वन का तो बनेगा क्योंकि उसके रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव है, उसके बाद एच नोट आ जाएगा विटेकर के अंदर जो हमने आर्बिट्रेरी कांस्टेंट ऐड किया था, और उसके बाद ये कांस्टेंट आ जाएंगे सी वन सी टू कितना, C two N minus two. इसको मान लिया हमने इक्वेशन नंबर टू। तो क्यू जे मान लिया फाई ऑफ जे, मतलब फंक्शन इनका बना क्यू जे। इसी तरह पी जे बनेगा साई ऑफ जे मान लिया, बाकी अंदर तो सेम रहने वाले हैं, वही इक्वेशन है same. For J equal to two to N. और पी वन की वैल्यू ये होती है minus of K Q one Q two Q N P two P three P N और एच नोट, ये पी एन की वैल्यू। तो ये कह रहा है कि हम Q one Q two Q N, यहाँ से देखो क्यू टू की वैल्यू निकाल सकते हो, क्यू थ्री की निकाल सकते हो, क्यू फोर की निकाल सकते हो, क्यू एन की निकाल सकते हो, वो वैल्यू इसमें पुट कर दोगे। इसी तरह यहाँ से पी टू की वैल्यू निकल जाएगी, P three P four P N की वैल्यू निकल जाएगी। तो जब हम पी वन की निकालेंगे तो फंक्शन किसका बनेगा, ये साई का बनेगा। तो जो पी वन की वैल्यू निकलेगी वो क्या बन जाएगी, psi of one Q one H naught C one C two C two N minus two. क्योंकि देखो जब आप पी टू निकालोगे तब भी यही वेरिएबल रहने वाले हैं, पी थ्री निकालोगे तब भी यही रहने वाले, क्योंकि यहाँ पे तो जे है ही नहीं, तो जे का फर्क यहाँ पे पड़ेगा नहीं, तो यही वेरिएबल रहने वाले हैं, बस फंक्शन किसका रहेगा, ये साई का। तो पी वन में क्या क्या वेरिएबल रहेंगे, psi one, Q one, H naught, C one, C two, C two N minus two, equation number five. अब कह रहा था dependence of the coordinate on time T is obtain from the Hamilton equation. Hamiltonian equation जो क्यू वन बाई टी था वो किसके equal, curly H by curly P one के इक्वल। तो यहाँ से D Q one curly H by curly P one किसके इक्वल आ जाएगा, इसको इधर ले आओ, डी टी को इधर ले जाओ, इक्वल टू डी टी। तो टी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, integration D Q one by curly H by curly P one plus C two N minus one. ये देखो टू एन माइनस वन कैसे आए, क्योंकि एच के जो एच का जो फंक्शन है उसमें एन वेरिएबल तो क्यू वाले हो गए, एन पी वाले हो गए और एक टी था, टी इधर है तो टी वाला घट गया तो कितने बने, C two N minus one. Where are the variables in curly H by curly P one as expressed in the term of Q one with the help of equation two three and five. आपको पता है क्यू जे डॉट की वैल्यू क्या होती है, curly Q J by curly कितना, क्यू वन डैश मान लो, डॉट मान लो, एक ही बात है। Show that Q one dash की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ से वन, क्योंकि जब हम जे की वैल्यू वन पुट करेंगे तो क्यू वन डैश कितना आ गया, D Q one by D Q one, D Q one से डी क्यू वन कट गया तो क्यू वन डैश की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास वन। लेट पी को माना हमने P equal to P one P two P N and Q two dash Q three dash and Q N dash. तो आपके पास पी की वैल्यू क्या हो गई, यहाँ से देखो पी किस किस का फंक्शन बना, पी टू और Q two dash, P three और क्यू टू डैश को एज it is एक साथ समेशन में लिख देंगे और P one as it is बच गया। पी वन की वैल्यू आपके पास क्या हो गई, माइनस ऑफ के, तो पी वन की वैल्यू तो लिख दिया हमने माइनस ऑफ के, क्योंकि क्यू वन डैश की वैल्यू तो वन है तो उसकी वैल्यू तो वन हो गई, और पी वन पी टू से लेके और क्यू एन तक, पी टू से लेके पी एन और क्यू टू से लेके क्यू एन, इनको तो एक साथ लिख दिया हमने, और पी वन बच गया, पी वन की वैल्यू माइनस ऑफ के, तो पी वन माइनस क्या कर दिया हमने के, तो पी को आप लिख पाए क्या, summation J is equal to two to N P J Q J dash minus of K, where the momenta P J are express in the terms of Q two dash Q three dash and Q N dash. अब यहाँ पे के की जगह क्या लिख सकते हो आप, पी वन लिख सकते हो, पी वन इंटू क्या लिख सकते हो वन, क्योंकि पी वन इंटू वन करेंगे तो क्या बन जाएगा P one into Q one dash, और फिर इस समेशन को हम वन से शुरू कर सकते हैं, तो क्या आ जाएगा आपके पास ये, this implies D P by, sorry curly P by curly Q J dash किसके इक्वल आ गया, curly P by curly Q J dash की वैल्यू आ गई आपके पास क्या, P J and curly P by curly Q J की वैल्यू क्या आ गई, minus of curly K by curly Q J. Equation number seven यहाँ से निकाला, D by D of Q one curly P by curly Q J dash कितना हो जाएगा, D P J by D Q one, दोनों तरफ क्या ले लिया D by D Q one, तो ये बन गया कितना, D P J by D Q one की वैल्यू क्या है, minus of curly K by curly Q J, तो ये किसके इक्वल हो गया, curly P by curly Q J, क्योंकि के किसके इक्वल, माइनस ऑफ पी के इक्वल, तो ये आ गया curly P by curly Q J, इसको रख दिया हमने ऊपर वैल्यू में, तो क्या आ गया आपके पास D by D Q one curly P by curly Q J dash minus curly P by curly Q J equal to zero. Equation number eight, ये क्या बन गई एक लैंग्रेजियन टाइप इक्वेशन, जैसे वहाँ पे था D by D Q, D by D Q I <clears throat> Curly theta by curly Q J Q J curly P by curly Q theta dash minus curly theta by curly, तो ये वाली जो लैग्रेंजियन सेकंड काइंड इक्वेशन थी उस तरीके की, या फिर लैग्रेंजियन इक्वेशन पोटेंशियल फोर्स के लिए थी उस तरीके की इक्वेशन। तो क्या कह रहा है ये, equation eight is a system of N minus one second order differential equation. N minus one कैसे? <clears throat> क्योंकि आपके पास देखो जे टू से एन तक शुरू है, तो वन से एन तक एन, आपके पास टू से एन तक शुरू होगा तो N minus one second order differential equation बनेगी, which is equivalent to a system of equation of Lagrangian type, जो किसके इक्वल है, लैग्रेंजियन टाइप जो इक्वेशन थी उनके equal. We now transform the equation for the function P given by six. P आपके पास ये था, we have P की वैल्यू क्या थी आपके पास, summation J equal to two to N P J Q J dash plus P one. यहाँ से हमने पी वन की जगह क्या रख दिया, पी वन इंटू वन, तो पी वन इंटू वन और क्यू वन डैश की वैल्यू वन थी, तो वन की वैल्यू यूज कर ली हमने कितना, क्यू वन डैश, इसको इकट्ठा कर लिया, समेशन हो गया J is equal to one to N P J Q J dash. अब क्यू जे जो डैश है उसको लिख सकते हो D by D Q one Q J, तो ये बन गया आपके पास summation J is equal to one to N P J D Q J by D T upon D Q one by D T. तो summation J is equal to one to N P J D Q D T से मल्टीप्लाई, डी टी से डिवाइड, तो D Q J by D T को लिख सकते हो क्यू जे डॉट, और नीचे D Q one by D T को लिख दिया हमने कितना, Q one dot, one by Q one dot बाहर आ गया, summation J is equal to one to N P J into Q J dash. अब आ जाओ, देखो आपके पास होता है एच इक्वल टू क्या था, Hamiltonian function summation P I और Q I dot minus L, H equal to ये वैल्यू थी, तो यहाँ से ये जो चीज़ आई, ये वाली चीज़, ये किसके इक्वल हो जाएगी, summation P I Q I dot equal to क्या हो जाएगी, एच प्लस एल या फिर एल प्लस एच, एक ही बोल दो, तो एच प्लस एल बन गया। तो ये चीज़ यही तो लिखी हुई है, summation I equal to one to N P J Q J dot, ये आई में है तो ये किसके इक्वल हो गया, एल प्लस एच के इक्वल। तो पी की वैल्यू क्या आ गई, one by Q one dot L plus H, equation number nine. In case an arbitrary, ordinary conservative system we have L की वैल्यू क्या होती है, टी माइनस यू, और एच की वैल्यू होती है टी प्लस यू, ये हमने निकाली थी। तो यहाँ से दोनों को जब हम ऐड करेंगे तो एल प्लस एच की वैल्यू क्या आ गई, टू टी, ये हमने वापस पुट कर दिया। तो कितना बन गया पी आपका, two T by Q one dot. ये वैल्यू याद रखना क्योंकि नेक्स्ट आर्टिकल में यूज होगी ये। बट टी हमने निकाला हुआ है one by two summation I I K is equal to one to N A I K Q I dot और क्यू जे डॉट। ये क्या है, वेलोसिटी का स्क्वायर, और ये आपके पास मास। <clears throat> तो टी काइनेटिक एनर्जी होती है हाफ एम we square. तो ये, ये टी जो है ये कहाँ से आया, हमने एक बार आपको याद हो टी निकाला था T two plus T one plus T naught की फॉर्म में, तो वहाँ पे T equal to T two रह गया था जब हमने टाइम इंडिपेंडेंट किया था। तो आपके पास टी की वैल्यू टी टू और टी टू की वैल्यू आई थी ये निकल के, तो आपके पास टी कितना आ गया, ये वैल्यू पुट कर दी हमने पीछे से, ये जो काइनेटिक एनर्जी हमने क्वाड्रेटिक इक्वेशन की फॉर्म में निकाली थी वो वाला आर्टिकल।
One by two summation I K is equal to one to N A I K Q I dot को लिख सकते हो D Q I by D T, Q K dot को लिख सकते हो D Q by D T. अब हमने क्या किया, इसको लिख दिया D Q by D Q one into Q one by D T, D Q K by D Q one into D Q one by D T. तो D Q one by D T दो बार हो गया, तो D Q one by D T का क्या बन गया, स्क्वेयर, और ये as it is D Q I by D Q one, D Q K by D Q one, A I K summation I is equal to one to N. ये हमने बाहर निकाल लिया। D Q one by D T के स्क्वायर को लिख सकते हो क्यू वन डॉट का स्क्वायर, तो क्यू वन डॉट के स्क्वायर के साथ ये आ गया बाहर summation I K is equal to one to N A I K, इसको लिख लिया हमने क्यू आई डैश और ये आ गया कितना क्यू के डैश। तो टी की वैल्यू कितनी आ गई, क्यू वन डॉट का स्क्वायर और जी, ये वैल्यू को हमने नाम दे दिया कितना जी। तो one by two summation I K is equal to one to N A I K Q K Q I dash और क्यू के डैश, इसकी वैल्यू हो गई जी। तो यहाँ से <clears throat> क्यू आई डॉट का स्क्वायर निकल गया T by G equal to T की value H minus U by G, और एच आप लिख सकते हो एच किस किस का फंक्शन है, P I Q J equal to किसके था, स्मॉल ऑफ एच के। जब टाइम इंडिपेंडेंट था तो एच अपना क्या आया था, curly H by curly T equal to zero, this implies H is constant, और कॉन्स्टेंट को हमने माना था स्मॉल ऑफ एच, तो इसकी वैल्यू रख दी H minus U by G. तो यहाँ से निकल गया क्यू वन डॉट के स्क्वायर को लिख सकते हो Q one double dot equal to square हटाया यहाँ से, तो क्या आ गया आपके पास under root H minus U by कितना G, sorry Q one double dot नहीं, क्यू वन डॉट का स्क्वायर, तो स्क्वायर हटाते हैं पहले, तो ये आएगा क्यू वन डॉट, दो डॉट गलत लगा रखे हैं, क्या आएगा Q one dot equal to under root H minus U by G. तो यहाँ से पुटिंग इन टेन, ये वैल्यू हमने टेन नंबर इक्वेशन में पुट कर दी, जो आपके पास इक्वेशन नंबर टेन थी, P equal to two T by Q one dot, Q one dot की वैल्यू यहाँ पुट कर दी, तो क्या बन गया P equal to two T by Q one dot, Q one dot की वैल्यू आ गई यहाँ पे पुट करी, two of Q one dot का square into G by Q one dot, Q one dot से क्यू वन डॉट कट गया, टू की Q one dot G equal to बन गया two into under root H minus U by under root G into G. तो ये आ गई आपके पास two under root H minus G into H minus U. The differential equation eight in which function P has the form of equation ग्यारह are called the Jacobi equation. ये आपके पास क्या कहलाएगी, Jacobi इक्वेशन कहलाएगी। नेक्स्ट कह रहा है ये the langragian action denoted by W star. ये कह रहा है तो langragian action, हमने एक एक्शन डब्ल्यू निकाला था टी नोट से T one L D T. अब ये कह रहा है langragian action भी क्या होता है, W star is defined as W star होता है Q one dot initial position, Q one dash final position या terminal position, P into D Q one. ये क्या कहलाएगा आपके पास Lagrangian action W. Here the instant of time T naught and T one are not fix but may vary when passing from the straight line path. ये कह रहा है जब स्ट्रेट लाइन पाथ होगा स्ट्रेट लाइन पाथ से सर्किटियस पाथ में जाएगा तो ये आपस में क्या करेंगे, वेरी करेंगे, फिक्स नहीं होंगे। प्रिंसिपल ऑफ लीस्ट एक्शन, इसके बाद प्रिंसिपल ऑफ लीस्ट एक्शन क्या होता है, the variation of the Lagrangian action W star. W star के अंदर जो वेरिएशन आएगा अगर वो जीरो है for the straight line path, तो ये क्या कह रहा है, प्रिंसिपल ऑफ लीस्ट एक्शन क्या कह रहा है कि जो वेरिएशन है ना, variation of the Lagrangian action W star is zero for the straight line path. तो कैसे देखो, for the straight line path we have the Jacobi equation, अभी अभी निकाली है Jacobi इक्वेशन, ये आती है। और langragian equation में क्या होता है, ये डेल ऑफ, आपने पढ़ा होगा जब हमने Hamiltonian प्रिंसिपल पढ़ा था तो स्ट्रेट पाथ के लिए क्या आया था, डेल ऑफ डब्लू जीरो, तो यहाँ से डेल ऑफ डब्लू स्टार भी कितना आएगा आपके पास, जीरो। इसके बाद कह रहा है रिलेशन निकालो डब्लू स्टार एंड डब्लू के बीच में, डब्लू स्टार langragian action और W Hamiltonian action. We know P की वैल्यू हमने निकाली थी ये minus of K P one into one, one की वैल्यू है क्यू वन डैश, तो ये एक ही समेशन में लिख सकते हो इसको, तो समेशन में इकट्ठा कर दिया, summation J equal to one to N P I sorry P J Q J dash, तो यहाँ से क्यू जे डैश को लिख सकते हो D Q J by D Q one, तो ये आ गया summation J equal to one to N P J D Q J by D T और D Q one by D T, same वही काम है जो अब तक हमने किया था, one by Q one dot summation J equal to one to N P J into Q J dot. तो यहाँ से क्या आ गया, ये वैल्यू फिर से वही Hamiltonian फंक्शन आपका क्या था, summation I is equal to one to N P I into Q I dot minus L, तो यहाँ से इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, एल प्लस एच, तो इसकी वैल्यू पुट कर दी एल प्लस एच। अब डब्लू स्टार निकालते हैं, डब्लू स्टार क्या था, क्यू वन डॉट और Q one dash P D Q one, यहाँ से पी की वैल्यू निकाली, पी की वैल्यू निकाली थी हमने L plus H by Q one dot, रख दी यहाँ पे D Q one, D Q one से डी क्यू वन कट गया क्योंकि क्यू वन डॉट की value D Q one by D T, L plus H D T आ गया। अब देखो L plus H D T, तो जब हम टी के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन करेंगे तो लिमिट आपकी क्या हो जाएगी, टी नोट से टी वन, यहाँ से एच टी नोट से टी वन डी टी। अब एच को हम लिख सकते हैं, एच किसका फंक्शन है, एच is function of क्या था आपका क्यू आई और P I equal to H, तो आपके पास ये स्मॉल एच टी नोट से टी वन डी टी, तो ये तो बन गया क्या एक्शन डब्लू, और ये आ गया एच बाहर, इंटीग्रेशन करेंगे तो T one minus T naught, तो डब्लू स्टार की वैल्यू क्या आ गई, W plus H T one minus T naught. तो ये रिलेशन है किसके अंदर, डब्लू स्टार और डब्लू के अंदर। नेक्स्ट आपका आर्टिकल है prove that for an ordinary conservative system Lagrangian action W star is equal to the work of the momentum vectors of points of the system in a corresponding displacement of the system. देखो P की वैल्यू हमने निकाली थी two T by Q one dot Jacobi equation में, W star की वैल्यू हमें पता है, P की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दो, P की वैल्यू पुट करते ही क्यू वन डॉट को क्या लिख सकते हो, D Q one by D T, D Q one से डी क्यू वन कैंसिल, ये क्या बन जाएगा टू टी डी टी। अब टी आपको पता है हाफ एम वी स्क्वेयर, तो लिख दिया टी नोट से टी वन, अब एन पार्टिकल है तो समेशन लग जाएगा, summation K equal to one to N M K V K square D T. V K square को लिख सकते हो वी के इंटू we के, तो वी के इंटू डी टी क्या बन गया, डिस्प्लेसमेंट, तो इसको लिख दिया हमने डी एस की, ये M K V K as it is रह जाएगा और समेशन क्या, समेशन बाहर आ जाएगा K equal to one to N, ये कितना बन गया एक्स के डॉट और x K one, displacement W, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट के रिस्पेक्ट में क्या हो रहा है इंटीग्रेशन, तो लिमिट किसकी लगेगी डिस्प्लेसमेंट की, हमने मान लिया इनिशियल और ये क्या है फाइनल पोजीशन, तो डब्ल्यू स्टार किस में लिखा गया डिस्प्लेसमेंट की टर्म में। तो ये आपका आर्टिकल है। इसके बाद आपका आता है, इसके बाद इस यूनिट का आपका लास्ट टॉपिक रह जाता है एक, पॉइजन आइडेंटिटी और जैकोबियन आइडेंटिटी। ये हमने ये तो पढ़ा था कि यू वी डब्ल्यू अगर Q one Q two Q N P one P two P N के अगर फंक्शन हैं तो यू वी डब्ल्यू आपने पढ़ा था ना F G H plus G F H plus H F G equal to तीनों का सम जीरो, पॉइजन आइडेंटिटी, तो ये वही है, उसका प्रूफ है अब पॉइजन आइडेंटिटी और Jacobi identity for Poisson bracket, और हंड्रेड परसेंट ये पेपर में बहुत बार आया हुआ है। तो we have अपने पास क्या दे रखा है, हमें प्रूव करना है इन तीनों का सम इक्वल टू जीरो। तो हम दो को लेके चले, यू वी डब्ल्यू प्लस कितना वी डब्ल्यू यू. अब वी डब्ल्यू यू को आप लिख सकते हो U W with minus symbol, क्योंकि एफ जी की वैल्यू पॉइजन ब्रैकेट किसके इक्वल होती है, माइनस ऑफ जी एफ के इक्वल। तो ये आ गया U V W as it is minus, अब वी डब्ल्यू यू को लिख दिया हमने यू डब्ल्यू, तो ये आ गया वी यू डब्ल्यू. अब क्या किया, अब आपको पॉइजन ब्रैकेट की वैल्यू याद होनी चाहिए। You we you जो आपका वी डब्ल्यू था इसकी पॉइजन ब्रैकेट की वैल्यू क्या आती थी, देखो <clears throat> ये एक माना हुआ है, ये दूसरा माना हुआ है, तो पहले का क्यू आई के रेस्पेक्ट में, दूसरे का पी आई के रेस्पेक्ट में, माइनस अब की बार पहले का पी आई के रेस्पेक्ट में, दूसरे का क्या हो जाएगा क्यू आई के रेस्पेक्ट में, माइनस। इसी तरह से ये पहला ये दूसरा, पहले का क्यू आई के रेस्पेक्ट में, दूसरे का पी आई के रेस्पेक्ट में, माइनस पहले का पी आई के रेस्पेक्ट में, दूसरे का किसके रेस्पेक्ट में हो जाएगा क्यू आई के रेस्पेक्ट में। तो ये पॉइजन ब्रैकेट की वैल्यू खोल दी। अब इस पॉइजन ब्रैकेट को खोलो, curly U by curly Q I same है, curly by curly P I. अब you we जो वी डब्ल्यू है इसकी पॉइजन ब्रैकेट क्या होती है, वी का क्यू के के रेस्पेक्ट में, अलग वेरिएबल में मान रहे हैं ताकि हमने आई के equal to one to N मान लिया, तो ये तो आई में तो ये चल रहा था और इसको पॉइजन ब्रैकेट में खोल रहे हैं तो के की वैल्यू मान रहे हैं, तो इसलिए समेशन पे हमने के भी लगा दिया। वी का के के रेस्पेक्ट में, क्यू के के रेस्पेक्ट में, फिर डब्ल्यू का पी के रेस्पेक्ट में, माइनस we का पी के के रेस्पेक्ट में और डब्ल्यू का किसके रेस्पेक्ट में, क्यू के के रेस्पेक्ट में, minus curly U by curly P I into curly by curly P I. अब आपके पास क्या आ गया, वी डब्ल्यू का, वी डब्ल्यू का करेंगे तो वी का क्यू के रेस्पेक्ट में, डब्ल्यू का पी के के रेस्पेक्ट में, माइनस we का पी के के रेस्पेक्ट में और डब्ल्यू का क्यू के के रेस्पेक्ट में। इसी तरह माइनस इसको खोल लेंगे, ये वाली दोनों पॉइजन ब्रैकेट खोल लेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, curly U by curly Q I, curly by curly P I यू डब्ल्यू की पॉइजन ब्रैकेट you का क्यू के के रेस्पेक्ट में, डब्ल्यू का पी के रेस्पेक्ट में, माइनस you का पी के रेस्पेक्ट में और डब्ल्यू का क्यू के रेस्पेक्ट में, माइनस ये एज it is. अब यू डब्ल्यू का क्या हो जाएगा, यू का क्यू के के रेस्पेक्ट में, डब्ल्यू का पी के के रेस्पेक्ट में, यू का पी के के रेस्पेक्ट में और डब्ल्यू का क्यू के के रेस्पेक्ट में। इस समेशन को इकट्ठा रख लेंगे, जो जो टर्म एक साथ आई हुई है उनको कॉमन ले लेंगे। जैसे curly square W by curly P I curly P K, जो पहली और फोर्थ टर्म है, इनमें से कॉमन आ जाएगा आपके पास करली स्क्वायर डब्ल्यू बाई कितना, curly P I curly P K, और ये आ जाएगा एक साथ, प्लस इसी तरह से जो बाकी टर्म बच गई उसमें से कॉमन, और ये सारी कॉमन टर्म हम एक साथ लिख लेंगे। कॉमन टर्म आने के बाद जो बच जाएगी उसको हम ऐसे लिख रहे हैं क्या, A K curly W by curly P K plus B K curly W by curly Q K, और समेशन लगा दिया हमने K equal to one to N. ये देखो ये कैसे लिख दिया हमने, ये कह रहा है <clears throat> कि जो बाकी टर्म्स बचेंगी जब कॉम्बिनेशन हम जब इनको मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई करने के बाद जो कॉमन आ रहा है वो कॉम्बिनेशन निकलने के बाद कुछ टर्म्स ऐसी आएँगी जिनमें अगर मान लो आई और के एक साथ अलग-अलग आ रहे हैं, मतलब पहली टर्म में आई आ रहा है दूसरे में के, तो जब आई और के की टर्म्स एक साथ आ रही हैं तो हम उनको क्या लिख सकते हैं आपके पास, वो तो सारी कॉम्बिनेशंस में लिखी जाएँगी, लेकिन जो खाली के वाली टर्म्स बच जाएँगी उनको हम एक साथ समेशन में लिख देंगे। कैसे, K equal to one to N A K curly W by curly P K plus B K curly W by curly Q K. बाकी टर्म्स सारी क्या हो जाएँगी, कैंसिल आउट प्लस माइनस करके, सिर्फ बचेगा क्या आपके पास ये A K curly W by curly P K plus B K curly W by curly K K. इसको बना दिया हमने क्या equation star, all other terms are vanish, खत्म हो जाएँगी माइनस के साथ। अब आ जाओ, अब देखो ए के किसका फंक्शन है, यू और वी का, और बी के भी किसका फंक्शन है, यू और वी का। तो हम क्या करेंगे, replacement W by Q I, W को हम क्यू आई से रिप्लेस करेंगे, we get. यदि हम डब्ल्यू को क्यू आई से रिप्लेस करें तो हमने लेके चले थे हम ये चीज़ U V W plus V W U, तो आपके पास कितना आ जाएगा, यू वी डब्ल्यू की जगह Q I plus V Q I U equal to summation of this equation number one. अब देखो अब निकाल रहे हैं हम V Q of I, V Q of I निकालेंगे तो किसके इक्वल आएगा ये summation I K is equal to one to N curly V by curly Q K, Poisson bracket खोल रहे हैं वी ओ क्यू आई की, curly Q I by curly P K minus curly V by curly P K into curly Q I by curly Q K, और ये किसके इक्वल आएगा, minus of curly V by curly P I. क्यों आया ये V curly V by curly P I, ये अभी बताते हैं आपको। हमने स्टार्टिंग में बोला था U and V and W are the function of Q one Q two Q N and P one P two कितना पी एन। तो पहले हम समेशन में के इक्वल टू वन रखते हैं, तो क्या आया, वी का तो ठीक है क्यू वन के रेस्पेक्ट में हो जाएगा क्योंकि वी क्यू वन का फंक्शन है, यू वी डब्ल्यू सारे ही पी क्यू वन से लेके क्यू एन और पी वन से लेके पी एन के फंक्शन है। लेकिन जब हम यहाँ पे रखेंगे तो क्या P one Q I P one के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव देगा, इसका डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, पार्शियल डिफरेंशिएशन जीरो, तो ये टर्म क्या हो जाएगी जीरो। इसी तरह जब हम सारी टर्म्स रखते चलेंगे यहाँ पे के को वन से एन पुट करेंगे तो जो क्यू वन का जो क्यू आई का जो डेरिवेटिव होगा पी वन से लेके पी एन के रेस्पेक्ट में क्या होता रहेगा जीरो, तो ये टर्म क्या होती रहेगी आपकी वैनिश होती रहेगी। इसके बाद आ जाओ यहाँ पे minus curly V by curly P K into curly Q I by curly Q K. अब देखो क्यू आई का क्यू वन के रेस्पेक्ट में करेंगे तो जीरो, ये टर्म खत्म। जब हम के को वन रख रहे हैं तो क्या आएगा ये curly V by curly P one into कितना curly Q I by curly Q one, ये टर्म जीरो क्योंकि क्यू आई क्यू वन का फंक्शन तो है नहीं। लेकिन जब हम के को वन से एन पुट करते हुए बीच में I put करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा करली we by करली कितना पी आई इंटू कितना करली क्यू आई बाई कितना करली क्यू आई, ये कट जाएगा वन हो गया, तो क्या बचेगा आपके पास minus of curly V by curly P I. तो इसकी वैल्यू किसके इक्वल आ जाएगी minus of curly V by curly P I. तो इस तरह पॉइजन ब्रैकेट की वैल्यू हमने निकाली है। तो ये क्या आ गया आपके पास minus of curly U by curly P I. इसी तरह क्यू आई यू की जब पॉइजन ब्रैकेट खोलेंगे तो आपके पास क्या आएगा curly Q I by curly Q K into curly U by curly P K minus, देखो क्यू आई का क्यू के के रेस्पेक्ट में, फिर यू का पी के के रेस्पेक्ट में, फिर क्यू आई का पी के के रेस्पेक्ट में और यू का क्यू के के रेस्पेक्ट में। Summation K equal to one to N. फिर से वही बात अब कि क्यू आई क्यू के का फंक्शन तो है नहीं, Q I is not a function of any other function, तो लेकिन यू और वी तो फंक्शन है, तो यू का तो पी के रेस्पेक्ट में होता रहेगा, लेकिन जब क्यू आई का क्यू वन के रेस्पेक्ट में करेंगे तो जीरो, क्यू टू के रेस्पेक्ट में जीरो, लेकिन जब हम आई को, के को जब हम I put करेंगे तो क्यू आई का क्यू आई के रेस्पेक्ट में कितना हो जाएगा वन, और खाली क्या बचेगा curly U by curly P I. और जब यहाँ पे करेंगे तो यहाँ पे हमेशा क्या होता रहेगा जीरो, क्योंकि Q I is not a function of P I. तो पी को चाहे कुछ भी पुट करते रहो, ये इंटीग्रेशन ये डिफरेंशिएशन की वैल्यू हमेशा क्या आती रहेगी जीरो, और ये अपने आप फिर क्या होता रहेगा वेनिश होता रहेगा। तो सिर्फ क्या बचेगा curly U by curly P I. So one implies one में पुट करते हैं तो वन क्या आ जाएगा आपके पास minus of U V Q I की वैल्यू पुट कर दी हमने, कितना आया minus of curly U by curly P I plus यहाँ पे आ जाएगा वी और ये आ जाएगा क्यू आई यू की वैल्यू पुट कर दी curly U by curly P I is equal to, is equal to क्या आ गया आपके पास बी आई। बी आई क्यों आया देखो यहाँ पे, क्योंकि अब ये वाला भी तो समेशन है, क्यू आई का पी के के रेस्पेक्ट में करते रहोगे तो हमेशा क्या मिलेगा जीरो, तो ये तो खत्म। लेकिन जब हम आई को, जब हम के को I put करेंगे तो curly Q I by curly Q I बनेगा तो वो कट के वन, तो इसका क्या आ जाएगा आपके पास बी आई, तो ये क्या बच गया इक्वल टू बी आई। तो बी आई की वैल्यू निकाल ली हमने, बी आई की वैल्यू आ गई minus U curly U by curly P I minus curly U by curly P I V. तो इसको लिख सकते हो minus of curly by curly P I U V.
You we जो आपका <clears throat> डिफ्रेंशिएशन है ना you into we की फॉर्म में, उसको खोलेंगे तो यही आ जाएगा। Similarly replacing W by P I, अब पहले हमने डब्ल्यू को किससे रिप्लेस किया था, क्यू आई से। यदि अब हम डब्ल्यू को पी आई से रिप्लेस करेंगे तो अपने पास ए आई की वैल्यू आ जाएगी। जैसे ही हम पी आई से रिप्लेस करेंगे तो ए आई की वैल्यू आ जाएगी curly by curly Q I U V. Hence star implies, star आपके पास कितना आ जाएगा, U V W plus this किसके इक्वल आ जाएगा, summation K is equal to one to N curly by curly Q K U V curly W by curly P K minus curly by curly P K U V curly W by curly कितना आ जाएगा, क्यू के। तो यहाँ से आया यू वी डब्ल्यू, ये किसके इक्वल आ गया, यू वी डब्ल्यू की पॉइजन ब्रैकेट, ये इकट्ठा और ये पॉइजन ब्रैकेट बन गई, और इसको लिख सकते हो minus of W U V, ये इधर आके कितना बन जाएगा, तीनों का सम इक्वल टू जीरो। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था आपका, इंपॉर्टेंट थ्योरम है, याद रखनी है ये। तो यहाँ पे आपकी थ्योरम ये ख़त्म होती है और आपकी यूनिट भी ख़त्म होती है। एक दो नंबर की डेफिनेशन जरूर आती है इसके अंदर, ये वाली ली हुआ चंग थ्योरम, ये दो नंबर में आई हुई है कि आई इसके इक्वल दिया हुआ is a universal relative integral invariant, then I, I dash को लिख सकते हो C of I one where C is a constant and I one is the Poisson integral. तो यहाँ तक आपने करना है। आपकी सेकंड और थर्ड यूनिट में अब शायद मे भी कोई टॉपिक बचा हो, मेरे हिसाब से कोई टॉपिक नहीं बचा है। अगर कोई टॉपिक रह गया हो या फिर कोई टॉपिक नहीं समझ में आया हो तो आप मेरे को रिप्लाई कर सकते हो। इसके बाद हम फोर्थ यूनिट पे चलेंगे कल से। Thank you.